हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू इन्फॉर्मेशन लेकर के आई हूँ। उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है जिसने वो 16 अगस्त को मंडे को एसेंचर का एग्ज़ाम दिया था, उनके लिए गुड न्यूज़ है क्योंकि वो लोग सेलेक्ट हो चुके हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए, कम्युनिकेशन असेसमेंट के लिए। ठीक है, तो देखो आज मैं आपके साथ इसका डिस्कशन भी करने जा रही हूँ कि ये लोग कैसे सेलेक्ट करते हैं, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है इन लोगों का, और आप लोगों को मेल आई होगी जिसने भी ये कोडिंग का राउंड और जो है टेक्निकल असेसमेंट का दो जो है उन्होंने राउंड क्लियर किए हैं। ठीक है, सो गाइज सबसे पहले जिसने फॉर्म फिल किया है उसको ये मेल आती है कि हाय, your name रहता है वहाँ पे आपका, gear up for your assessment rounds, you will soon receive details of your assessment along with the time slot this this this. और ये लोग क्या करते हैं, मॉक टेस्ट लेने के लिए टाइम शेड्यूल देते हैं आपका, ताकि आप लोगों को एक जैसे मॉक टेस्ट देते हैं ना, ताकि आपको पता चल जाए, अंदाज़ा लग जाए कि किस टाइप का आप लोगों को पेपर आने वाला है। तो ठीक है, पहले आता है आपका मॉक टेस्ट का लिंक। उसके बाद जब आप लोग मॉक टेस्ट आपका 10 मिनट का ही होता है, ज़्यादा नहीं होता। ठीक है, ये आपका अपना एक एक क्वेश्चन ये लोग देते हैं हर एक पार्ट में से, और फिर मॉक टेस्ट एंड हो जाता है। उसके बाद आता है कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने मॉक टेस्ट जो है मतलब सही से दे दिया। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्या होता है, नेक्स्ट डे आपका होता है एक्चुअल, नेक्स्ट डे या नेक्स्ट टू नेक्स्ट डे आपका एक्चुअल एग्ज़ाम होता है। ठीक है, तो उसमें आपका कैमरा जो है आपका सही से कैप्चर करे रहता है, आपका फेस जो है डायरेक्ट फ्रंट ऑफ कैमरा आपका होना चाहिए, वरना वो बार बार वार्निंग देगा और फिर आपका टेस्ट कभी भी टर्मिनेट कर दिया जा सकता है। ठीक है, तो असेसमेंट होता है सबसे पहले टेक्निकल होता है उसमें, और उसमें आपका होता है ये मैथ्स वगैरह का। ठीक है, तो उसमें जब क्लियर होता है, ठीक है, उसी दिन जैसे कि आज टेक्निकल राउंड हुआ और जो भी है टेक्निकल सूडो कोड ये सब हुआ, उसके बाद आपको उसका रिजल्ट 10 मिनट में ही आ जाता है। ठीक है, 10 मिनट में रिजल्ट आने के बाद आपका होता है कोडिंग राउंड। फिर आप लोग कोडिंग करते हो। ठीक है, आपके पास ये आता है जब आप लोग ये टेक्निकल असेसमेंट कर लेते हो तो congratulation, you have successfully completed and clear our cognitive and technical assessment. जो असेसमेंट्स थे वो आपने टेक्निकली कर लिए। ठीक है, फिर आपका आता है वही 15 मिनट बाद आपका स्टार्ट हो जाता है कोडिंग राउंड। फिर कोडिंग राउंड जब आप लोग क्लियर कर लेते हो तो आता है आपका thank you for successfully participating in our coding assessment, सॉरी, कोडिंग असेसमेंट आपको कुछ टाइम बाद मेल आती है, ठीक है। नहीं देखो, ये 3 डेज एगो की मेल है जिसमें आया था thank you for successfully participating in our coding assessment. ये था कि आपने सक्सेसफुली कोडिंग असेसमेंट जो है पार्टिसिपेट किया, ठीक है, लेकिन इसका रिजल्ट जो है वो आज आया है, ठीक है। कोडिंग जिसने सही कर रखी थी उसका रिजल्ट आज आया है। Congratulations, you have cleared our cognitive and technical and coding assessment round. You are now eligible to take our communication assessment. अब क्या करना है, कम्युनिकेशन असेसमेंट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो इतनी लंबी प्रोसेस आपकी एसेंचर में होती है, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा है आपको, यहाँ से समझ लो सीधा। सबसे पहले क्या होता है सिलेक्शन प्रोसेस में, टेक्निकल राउंड हुआ आपका, टेक्निकल राउंड आपने क्लियर कर दिया। फिर आपका आता है टेक्निकल में आपका सूडो कोड वगैरह पूछे जाते हैं, और फिर कुछ मैथ्स होता है, सूडो कोड होता है, रीजनिंग होती है, ये सब आता है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आता है कोडिंग राउंड। फिर आपका कोडिंग राउंड जब ये क्लियर हो गया, कोडिंग राउंड कंप्लीट होने के बाद आपको ये मेल आई होगी आज, ठीक है। मतलब कोडिंग आपका 3 दिन पहले कंप्लीट हुआ है और आपको आज मेल आई है कि आपका राउंड क्लियर हो चुका है, अब आप लोग एलिजिबल हैं नेक्स्ट असेसमेंट के लिए, जो कि है आपका कम्युनिकेशन असेसमेंट, ठीक है। फिर उसके बाद होगा आपका इंटरव्यू एसेंचर का, उसके बाद आएगा आपका रिजल्ट, और सारा सब कुछ इसमें आप लोगों को 28 तक कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। So guys, thank you for today and please subscribe my channel.